नमस्कार, मैं हूं Praveen Gautam. दोस्तों, वीडियो में इस बात का विश्लेषण करेंगे कि मुसलमानों पर Modi सरकार के मंत्री Giriraj Singh ने क्या बयान दिया है, जो अगर किसी मुस्लिम नेता ने दिया होता, किसी मुस्लिम धर्मगुरु ने दिया होता तो अब तक जेल में होता, कई तरह की गंभीर धाराएं लग जाती, क्योंकि राष्ट्रीय सुरक्षा के साथ खिलवाड़ का मामला है। ऐसा बयान अपने आप में ईश्वर का अपमान है। एक तरफ हिंदू धर्म की राजनीति करते हैं, दूसरी तरफ ईश्वर की शपथ भूल जाते हैं। भगवान की कसम तोड़ने वाले आखिरकार कैसे धर्म के सच्चे सिपाही हैं? ऐसे अधर्मियों पर कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन Modi सरकार में मंत्री हैं तो क्या कानूनी कार्रवाई हो पाएगी? और क्या यह सरेआम कानून का उल्लंघन नहीं है? pm modi को अपने मंत्रियों पर लगाम कसनी चाहिए, क्योंकि एक तरफ pm modi दुनिया भर के देशों में जाते हैं, मुस्लिम नेताओं के साथ ऐसे फोटो खिंचाते हैं, वसुधैव कुटुंबकम का संदेश देते हैं कि भारत बुद्ध की भूमि है। pm modi दुनिया भर के देशों में जाकर यही बोलते हैं कि युद्ध का समय नहीं, बुद्ध का समय है, बुद्ध के रास्ते पर ही दुनिया की समस्याओं का समाधान हो सकता है। तो भारत में गृह युद्ध के लिए लोगों को क्यों उकसाया जा रहा है? क्यों Modi सरकार के मंत्री कानून का इस्तेमाल करने की बजाय पब्लिक को कहते हैं कि आपके साथ गलत होता है तो आप ही बदले में यह करिए? क्या किसी मंत्री को ऐसा करने का कोई अधिकार है? और क्या ईश्वर की शपथ लेना भूल गए? भगवान की झूठी कसम खाने वाले आखिरकार कैसे धर्म के योद्धा हैं? Giriraj Singh, आपने ईश्वर की शपथ ली होगी जब मंत्री पद की शपथ ली थी, ईश्वर को साक्षी मानकर यह कहा होगा कि भारत की एकता अखंडता को अक्षुण्ण रखने के लिए काम करूंगा। लेकिन यहां पर क्या इस तरीके से काम किया जा रहा है जहां पब्लिक को किस तरह उकसाते हैं Giriraj Singh? जरा बयान सुनिए।
अगर ये बदिया, ये घुसपैठिए, ये मुसलमान अगर हमें एक थप्पड़ मारे तो सब जमा होकर के उसे सौ थप्पड़ मारेंगे। ये करेंगे भाई और बहन दोनों से कह रहा हूं, तो महादेव का कसम मन मन खाओ और हाथ उठा के कहो हर हर महादेव।
दोस्तों, कानून के राज में क्या होता है? अगर आपके साथ कोई हिंसा होती है तो आप पुलिस को फोन करते हैं, और यहां पर एक Modi सरकार में मंत्री, केंद्र सरकार में मंत्री सरेआम पब्लिक को कहते हैं कि अगर आपको कोई एक थप्पड़ मारे, मुसलमान एक थप्पड़ मारे तो भीड़ बन जाओ और उसको सौ थप्पड़ मारो। यानी कानून का उल्लंघन करने के लिए मंत्री जी उकसा रहे हैं पब्लिक को। क्या यह कानून का राज है?
बिहार सरकार को क्या इस पर कार्रवाई नहीं करनी चाहिए? क्या धर्म के नाम पर ऐसे पब्लिक को उकसाने का कोई नैतिक अधिकार या कानूनी अधिकार है मोदी सरकार के मंत्री के पास? फिर सबका साथ सबका विकास की बात की जाती है, वसुधैव कुटुंबकम की बात की जाती है, बुद्ध की बात करते हैं पीएम मोदी, जबकि देश में किस तरह धर्म की राजनीति की जा रही है। आगे क्या कहते हैं, एक और बयान आप सुनिए। यह भी कहते हैं कि जो पूजा पाठ का सामान है उसको हथियार की तरह इस्तेमाल करने की सलाह दे रहे हैं। क्या कहते हैं जरा सुनिए।
दुर्गा मैया के हाथ में तलवार रहता है ना, शंकर जी के त्रिशूल रहता है ना, भाला भी रहता है ना, अपने अपने घर में उसकी पूजा करो और कोई आए दुश्मन तो उससे अपनी रक्षा भी करो।
तो रक्षा करने की जिम्मेदारी पुलिस की है, मोदी सरकार की है, बिहार सरकार की है, या पब्लिक खुद अपनी रक्षा करे? क्या हम जंगल राज में चले गए हैं जहां खुद ही अपनी रक्षा करनी पड़ेगी, कोई व्यवस्था नाम की चीज नहीं है। इस तरह मोदी सरकार के मंत्री धर्म की राजनीति कर रहे हैं, जो अपने आप में चिंताजनक है कि ऐसे मंत्री आखिरकार देश में चाहते क्या हैं। पब्लिक ने हिंदू रक्षा के लिए पीएम मोदी को वोट दिया है, चाहे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, सबकी रक्षा करने का अधिकार सरकार को है, लेकिन यहां पर बाकायदा धर्म का नाम बताते हुए मंत्री जी पब्लिक के सामने कैसे भड़काऊ बयान दे रहे हैं। अगर किसी और दल के नेता ने ऐसा दिया होता तो अब तक गंभीर धाराएं लग जाती, लेकिन क्या giriraj singh पर कोई कार्रवाई हो पाएगी? क्या देश का सुप्रीम कोर्ट ऐसे मामलों में संज्ञान लेगा? सुप्रीम कोर्ट ने एक बार कहा था कि हेट स्पीच पर स्वतः संज्ञान लेना चाहिए पुलिस को, लेकिन क्या ऐसा हो पाएगा? या फिर बीजेपी के नेता, मोदी सरकार के मंत्री कानून से ऊपर हो गए हैं कि कानून उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, जो चाहे बयान दे, भले देश का उससे कितना ही नुकसान क्यों न हो। आप इस पूरे मसले पर क्या सोचते हैं? क्या giriraj singh पर कोई कानूनी कार्रवाई नहीं होनी चाहिए? क्या पीएम मोदी को ऐसे मंत्री को बर्खास्त नहीं करना चाहिए जो संविधान की शपथ भूल गए, ईश्वर की शपथ भूल गए और धर्म के नाम पर राजनीति करते हैं? पब्लिक से भी हम कहना चाहेंगे ऐसे नेताओं के बहकावे में ना आए, चाहे किसी भी धर्म के व्यक्ति क्यों ना हो। हिंसा किसी समस्या का समाधान नहीं है। कल को ऐसे मंत्री की बातों में आकर आप कोई गलत कदम उठाते हैं तो उसके बाद आपका परिवार केस झेलेगा। ऐसे मंत्री ऐसे बयान देकर धर्म के नाम पर राजनीति करते हुए अपना चेहरा चमका जाएंगे, राजनीति में अपनी मार्केट बनी रहेगी, लेकिन आपका और आपके परिवार का भविष्य बर्बाद हो जाएगा। अगर आप देश की एकता अखंडता में विश्वास रखते हैं तो हर कोई तब तक सुरक्षित है जब तक देश में कानून का राज है। आप ऐसे बयानों को लेकर क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो थैंक्स के ऑप्शन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।